नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि मैं कुछ वीडियो से आपको बता रहा हूं कि कुंडली देखते वक्त हमें क्या-क्या देखना चाहिए। अभी कुछ लास्ट वीडियो से कुछ ये बता रहा हूं मैं आपको कि कुंडली देखते वक्त अगर आपसे कोई प्रश्न पूछता है कि मेरा ये काम कब होगा, मैं पीडब्ल्यूडी में पेमेंट लेने जा रहा हूँ, मेरी पेमेंट कब मिलेगी या मेरी कोर्ट की हियरिंग कब होगी, तो उसका जवाब कैसे देना है ये भी मैंने आपको बताया कि कैसे हम लोग उसका जवाब चंद्रमा के गोचर से निकाल सकते हैं और कैसे हम अष्टक वर्ग का इस्तेमाल भी उसके लिए कर सकते हैं। आज थोड़ा आगे मैं आपको चीजें शेयर करूंगा जो आपको बताएंगे कि कुंडली देखते वक्त हम लोगों को देखनी चाहिए। पहले आते हैं, सबसे पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है कि आदमी के मन को जरूर स्टडी करना चाहिए। चंद्रमा के चंद्रमा जो है उसका उसको स्टडी करना चाहिए, क्योंकि सुसाइड अटेम्प्ट बहुत होते हैं आजकल। बच्चे बहुत जल्दी उसमें आ जाते हैं, डिप्रेशन में आ जाते हैं, बड़े लोग भी डिप्रेशन में आ जाते हैं और इस तरह की बातें सोचने लगते हैं कि भाई डिप्रेशन में आने के बाद के सुसाइड कर लेते हैं या कुछ कर लेते हैं, इस तरह की बातें उनके दिमाग में आने लगती हैं। तो ये क्या चीजें हैं? तो इसका कारक होता है राहु, चंद्रमा और मंगल। मंगल, चंद्रमा और राहु। चंद्रमा तो मन का कारक है, ये तो हम जानते ही हैं, चंद्रमा मन का कारक है, इसका हम लोगों को पता है। राहु पैशन का कारक है, ये भी हम लोग जानते हैं, और मंगल उसको फोर्स देता है। तो राहु मंगल जो होते हैं आत्महत्या के कारक होते हैं, और चंद्रमा भी साथ में पीड़ित हो तो ऐसा इंसान सुसाइड कर सकता है। अगर राहु मंगल और चंद्रमा तीनों पीड़ित हो तो ऐसा इंसान सुसाइड कर सकता है, ये ध्यान रखिए। या राहु मंगल चंद्रमा एक साथ बैठे हों तो भी ऐसी पोजीशन हो सकती है। तो इसकी पोजीशन देख के डिसाइड करिए और कि भाई इस तरह की प्रॉब्लम हो सकती है। और इसके अतिरिक्त जो भाव हमें देखना है वो हमें आठवां भाव देखना है या आठवें भाव का स्वामी भी देखना है, जो कि अचानक लाभ या हानि को बता। तो ये था कि आदमी के मन को कैसे पढ़ें। सबसे पहले कुंडली में मैंने पहले भी आपको बताया है कि ये देख लेना चाहिए कि सूर्य कैसा, सूर्य से इंसान का आत्मविश्वास मालूम चलता है। चंद्रमा कैसा है, चंद्रमा कहाँ गया है, किस घर में गया है। चंद्रमा अगर दशम घर में गया है, चंद्रमा आपका मन है, चंद्रमा दसवें घर में गया है तो आपका मन कर्म में लगता है। चंद्रमा सप्तम घर में गया है तो आप विवाह करना चाहते हैं या आपका मन पत्नी में या पति में स्थिर रहता है। तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि लग्नेश जिस भाव में जाए उस भाव से आपका फिजिकल अटैचमेंट हो जाता है, और चंद्रमा जिस भाव में जाए उस भाव से आपका मेंटली अटैचमेंट। तो कुंडली में चंद्रमा देखना बहुत आवश्यक है कि चंद्रमा पीड़ित तो नहीं, तो या दो से अधिक ग्रहों से अगर चंद्रमा पीड़ित, अशुभ ग्रहों से ग्रस्त है तो ऐसे में हानि हो सकती है। और साथ में अगर राहु और मंगल उसके मिल जाएं तो ऐसे में इंसान सुसाइड तक करने की सोच सकता है। तो ये कारण होता है, तो ये भी नजर डाल लेनी चाहिए पत्रिका में। हाँ, तो ये तो मैंने आपको बताया कि राहु पैशन देता है, मंगल फोर्स देता है। अच्छा, कई बार लोग होते हैं बच्चे ही कुंडली दिखा के, बच्चे ही कुंडली ले आते, दिखाते हैं, साहब इस कुंडली को देख के बताइए क्या कुछ मुझे कुछ लाभ मिलेगा कुंडली देख के बच्चे की। अब बच्चे की कुंडली आप देख रहे हैं तो बच्चे के बारे में बताएंगे, उसकी हेल्थ बताएंगे, उसकी पढ़ाई लिखाई बता देंगे कि कैसी रहेगी, हायर एजुकेशन कैसी रहेगी उसकी, कैसा उसका जीवन रहेगा, ये आप बता सकते हैं बच्चे की। लेकिन अगर बच्चे की कुंडली से पिता के बारे में आपको बताना हो तो आप कैसे बताएं कि भाई आपको लाभ होगा नहीं होगा, तो बच्चे की कुंडली के नवम भाव को लगन बना, तो नवम भाव जो होता है वो पिता का भाव हो, उसको अगर आप लगन बना लेंगे तो वो कुंडली पिता की बन जाए और फिर उससे आप स्टडी कर सकते हैं। दूसरा भाव पिता पिता का धन हो जाएगा, तीसरा भाव पिता का पराक्रम, चौथा भाव पिता का सुख, पांचवा भाव पिता की संतान यानी आप स्वयं। तो इस तरीके से हो जाता। यानी अगर माता की कुंडली देखनी है आपने, बच्चे की कुंडली से माता की माता की हेल्थ का आइडिया लगाना है तो चौथे भाव को लगन बना लीजिए। ये तो एक तरीका है। फल दीपिका में एक तरीका और बताया, ये भी एक तरीका है कि आप नवम भाव को लगन बना लो तो पिता की कुंडली, बच्चे की कुंडली के फोर्थ भाव को लगन बना लो तो माता की कुंडली, और इसके अलावा फल दीपिका में बताया है कि सूर्य से नवम भाव को लगन बना लो, क्योंकि सूर्य पिता का कारक है, उससे नवम भाव लगन बना लो तो भी पिता की कुंडली बन जाती। बच्चे की कुंडली में जहां चंद्रमा है उससे चौथे भाव को लगन बना लो तो भी माता की कुंडली बन जाती। तो इस तरीके से भी कुंडली बना के आप देख सकते हैं और उससे आइडिया लगा सकते हैं। बाकी स्टडी फिर आपकी वैसी की वैसी रहेगी। पहला भाव तो आपका हो गया तो पिता का हो गया, दूसरा भाव पिता का धन हो गया, तीसरा भाव पिता का पराक्रम हो गया, चौथा भाव पिता का सुख हो गया, छठा भाव पिता का संघर्ष हो गया, सातवां भाव पिता की स्पाउस हो गई, आठवां भाव कलह पीड़ा उस चीज का भाव हो गया, बीमारी का भाव हो गया। तो ऐसे करके आप सब चीजों का आइडिया लगा सकते। तो जब भी कभी किसी बच्चे की कुंडली आपके पास आए तो आप एक बार उसी कुंडली तो देख लीजिए, पर उसी कुंडली से पिता का भी आइडिया लगा लीजिए कि भाई आपको भी इस तरह की परेशानी हो सकती है, तो वो थोड़ा आश्चर्यचकित हो सकता है कि भाई इन्होंने बच्चे की कुंडली से कुछ उनके बारे में भी बताया। किसी भी भाव को स्टडी करने का भाव भावेश कारक के अलावा और क्या ऑप्शन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि भाई हम लोग किसी भाव को स्टडी करते हैं तो भाव बल निकाल। भाव बल क्या होता है? भाव देखते हैं कि भाव में शुभ ग्रह है या नहीं, भाव में उच्च का ग्रह बैठा है या नहीं, भाव को भाव का स्वामी देख रहा है या, या भाव में अशुभ ग्रह बैठे हैं, ये चेक करते हैं, भाव चेक करते हैं। फिर भावेश को देखते हैं, भाव के स्वामी को कि वो कहाँ गया है, केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में है तो बहुत अच्छा, छठे आठवें बारहवें भाव में है तो अच्छा नहीं। फिर कारक को देखते हैं, भाव के हर भाव के कारक हैं बताए गए हैं आपको, कारक को देखते हैं। जैसे पांचवें भाव का कारक गुरु है, पहले भाव का कारक सूर्य है, दूसरे भाव का कारक गुरु है, तीसरे भाव का कारक मंगल है, चौथे भाव का कारक चंद्रमा है। तो ऐसे ही हर भाव के कारक। तो हम किसी भी भाव के रिजल्ट को स्टडी करते हुए देखते हैं तीन चीज, भाव, भावेश और कारक। तो अगर भाव, भावेश और कारक तीनों मजबूत हैं तो रिजल्ट बहुत अच्छा होगा, इनमें दो मजबूत हैं तो रिजल्ट अच्छा होगा, अगर एक ही मजबूत है तो रिजल्ट इतना अच्छा नहीं। तो ये तरीका है। लेकिन इसके अलावा वो पूछते हैं कि इसके अलावा भी कोई ऑप्शन है क्या? यस, इसके अलावा भी ऑप्शन है कि आप क्या कर सकते हैं कि जिस भी भाव की स्टडी आपने कर डिटेल, एक तरीका तो यह है कि भाव भावेश और लगन कारक देख लो। दूसरा तरीका यह है कि उस भाव को लगन बना और फिर आप उसकी स्टडी करो, उस भाव को लगन बना लो और फिर देखो क्या स्टडी आती। आपको पत्नी कुंडली देखनी है, पति कुंडली, पति कुंडली से, तो आप सातवें भाव को लगन बना लो और फिर कुंडली देखो पूरी। सेकंड भाव से पत्नी का धन हो गया, थर्ड भाव से पत्नी का पराक्रम हो गया, चौथे भाव से पत्नी का सुख हो गया। तो इस तरीके से सारी कुंडली चलती है। तो अगर आप भाव, भावेश और कारक के हिसाब से कुंडली देखते हैं तो वेल एंड गुड, और अगर आप इससे भी ऊपर इस डिटेल में स्टडी करना चाहते हैं तो उस भाव को लगन बना लीजिए और लगन बना के और फिर बाकी भाव स्टडी कीजिए। उस भाव से दूसरा भाव वही धन भाव हो जाएगा, उस भाव से तीसरा भाव उस भाव का पराक्रम हो जाएगा, उस भाव से चौथा भाव उस भाव का सुख हो जाएगा। इस तरीके से आपको आगे चलना। भाव के शुभ फल कब मिलेंगे, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि भाई हमें इस भाव के शुभ फल कब मिले। तो उसके लिए होता है कि भाव का स्वामी जिस राशि में हो उसके त्रिकोण में या समसप्तक में गुरु आए तो भाव के शुभ फल मिलते हैं। अगर आपको देखना है कि चौथे भाव के शुभ फल कब मिलेंगे, आप देखना चाहते हैं, तो चौथे भाव का स्वामी जिस राशि में है वो राशि नोट करें, उसके त्रिकोण में या समसप्तक में, या तो मतलब त्रिकोण में मीन्स उसके त्रिकोण में, उससे पांचवा नवा या उसके सामने बिल्कुल सात त्रिकोण में या समसप्तक में गुरु अगर आ जाता है तो उस भाव के शुभ फल मिल जाते हैं। चाहे वो प्रॉपर्टी भाव की बात कर रहे हो, चाहे आप विवाह भाव की। आपको देखना है विवाह कब हो। ये भी पूछते हैं कि भाई विवाह तो आपने बता दिया कि इस दशा में विवाह आपका हो, ये दशा जो है ये आपके विवाह की दशा है, लेकिन कब हो, तो उसके लिए वही देखते हैं कि विवाह भाव का स्वामी जिस राशि में बैठा है उसके त्रिकोण में या उसके समसप्तक में गुरु आ जाए तो आप कह सकते हैं कि भाई इस दौरान आपका विवाह। बिल्कुल सिंपल प्रिंसिपल है, कोई ऐसी बात। तो आशा करता हूं आपको ये प्रिंसिपल समझ में आए होंगे। समझ में आए तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। आगे वीडियो में मैं आपको और चीजें बताता रहूंगा। और इसके अलावा जरूरी सूचना ये है कि नवंबर के महीने में हम लोग एडवांस astrology का बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं। आप में से जो लोग भी इंटरेस्टेड हो वो दिए गए नंबर पर संपर्क करके अपना नामांकन करा सकते हैं। धन्यवाद। जय।